Hello Guys , welcome to Ocean Minds तो आज के इस वीडियो में आप लोगो वैसे थमनेल देखके पता ही चल गया होगा कि वीडियो में क्या चीज डिसकस होने बाला है तो जैसे की टाइडेल में लिखा हुआ है कि हम इस वीडियो में डिसकस करनेंगे बिएई anything ago के बारे में तो करने से पहले हम लोग कुछ डिसकर्स करते हैं चैनल में आगे क्या होने वाला है लाइक बी-एस-6 के बाद जो अभी आपकमिंग बाइक आएंगे या फिर आपकमिंग जो भी कार्स लॉंच होगा इंडिया में जो बी-एस-6 कमप्लाइन इंजिन यूस तो उनका जो टेकनोलोजी है उसके बाद में हम डिसकर्स करेंगे आगे आने वाले वीडियो में कि कैसे वो वाले इंजिन वो सब इंजिन आपका इतना रिफाइन एक्जोस्ट गैसेस जो है वो प्रोड्यूस करता है तो इस वीडियो को शुरू करते है एक छोटी से इंट बीडियो के बाद आपको लोग के साथ फिल से मिलता हूं तो बीएस 6 और स्टैंस फॉर भारत स्टेज एमिशन नॉर्म 6 जो यूरोपियन नॉर्म्स जो एमिशन नॉर्म से उससे कपी किया हुआ है और यह जो नॉर्म से हमें यह बताता है कि आपके जो एक्जॉस्ट गैस कोई भी मोटर वियेकल या फिर जो भी कम अबस्षन इंजिन से जो एमिशन प्रोडूस करता है और जो फ्यूल से चलता है लाइक पेट्रोल और डिजल और सी एन जी तो यह सब जो मोटर वियेकल से वह जो एक्जॉस्ट गैसेस में कितने मात्रा में लाइक कारवन मोनोकसाइड नाइक्ट्रोजन ओकसाइड और जो पी एम पार्टिकुलेट मेटर से वो कितना प्रोडूस करता है वो यह स्टेंडर्स डिफाइन करता है तो अभी जो चलते आ रहा है वो है बी एस फोर 2017 में यह बी एस फोर इंप्लिमेंट किया गया था लेकिन अभ प्रॉब्लेमेंट किया जाया भी तो आगे बहुत ही प्रॉब्लम होने वाली आमें तो इसी लिए बी एस फोर इंप्लिमेंट किया गया है और साथ साथ में इस बीए शिक्स को रिलेटेट बहुत सारी इशू सामने आए है लोगों के दिमाग में ऐसा क्वेस्टन से कि प्रॉब्लम साएंगे लाइक पेट्रोल में उतना दिक्कत नहीं होगा लेकिन डिजल कारियों में आपको प्रॉब्लम साने के चांसे बहुत है तो यह इस टॉपिक के रिलेटेर हम दूसरे वीडियो में बात करेंगे तो अभी मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आ से शफ्राम से लिएखल या फिर कोई भी इंटर्नल कंभेशन इंजिन जन्रेट करता है चाहे वह वह 2-stroke हो चाहे वह 4-stroke हो तो आजके इस वीडियो में इतना ही बने रहे या मारे साइसे चैनल के साथ और इस वीडियो को